आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आओ घूम के आते हैं statue of unity. तो statue of unity जो कि हमारे आयरन मैन, भारत के राष्ट्र निर्माता सरदार वल्लभ भाई पटेल का स्टैचू है, दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू, एक सौ बयासी मीटर, उसके इर्द गिर्द एक सर्किट बना दिया गया है जिसको हम tourism सर्किट बोल रहे हैं। यानी कि अब आप statue of unity तो जाएं, अगल बगल की जगहों पे भी घूम ले, पैसा ज्यादा देना पड़ेगा लेकिन इतना भी ज्यादा नहीं है। जब घूमने जाएंगे तो, तो इतना तो पता ही है कि यार पैसा खर्च होता है, तो कितना पैसा लगेगा, क्या क्या आप देख सकते हैं, हम इस लेक्चर में जानेंगे। ये देख सकते हैं ना, ये हमारे मोदी जी हैं, ये पीछे कितना खूबसूरत रात में लग रहा है, और ये नर्मदा रिवर, यही है statue of unity, ठीक है। ये इसके आगे जाएंगे, अभी दिखा देता हूं मैं, फिलहाल छोड़ो लेक्चर के आगे बढ़ते हैं। अभी हम यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। और अब दिवाली सेल आ रही है तो बहुत ही अट्रैक्टिव ऑफर्स है, जरूर अवेल करिए। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, रात आठ से दस बजे तक मैं क्वेरीज आंसर करता हूं। तो ये देख लीजिए खूबसूरत statue of unity. अभी तक मैं नहीं गया हूं लेकिन मुझे जाना है। statue of unity जो कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू है, एक सौ बयासी मीटर बड़ा है ये। आपको बता दूं कि कहां पे है ये। देखिए आप यहां पे जा सकते हैं, ये नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में आता है, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में आता है। सूरत से ट्रेन, ट्रेन भी यहां पे जाती है, लेकिन सूरत से ये डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पे है। और वडोदरा जो नियरेस्ट सिटी है वो वडोदरा है और सूरत है। तो सूरत से डेढ़ सौ किलोमीटर और वडोदरा से सौ किलोमीटर की दूरी पे है लगभग लगभग। तो आप जा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। पहाड़ मिलेंगे आपको, सतपुड़ा रेंजेस मिलेंगी, बड़ी खूबसूरत है। ये शायद शाम का ही टाइम है और आप हेलीकॉप्टर से भी इसको देख सकते हो, उसके पैसे ज्यादा लगेंगे। अब तो सी प्लेन की भी, जी हाँ, kevadia tourism circuit, tourism circuit में सी प्लेन की भी सुविधा उपलब्ध हो गई है। और कहां पे ये है? kevadia colony, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट, यानी कि kevadiya में ही है, नर्मदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है। तो नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में ट्रेन जाती हैं, आप जा सकते हैं। इसकी कॉस्ट कितनी थी? लार्सन एंड टूब्रो ने इसको कंप्लीट किया है। टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट इसकी लगभग हजार करोड़ के आसपास थी। किसने इसको डिजाइन किया है? राम वी सुतार। याद रखिएगा, ये सब जो मैं बता रहा हूं Static है, ये बैंकिंग के exam, एसएससी के एग्जाम्स में पूछा जाएगा। कब इसको इनॉग्रेट किया गया? इकतीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और इकतीस अक्टूबर को आपको पता ही है बर्थ एनिवर्सरी थी, वन फोर्टी थर्ड बर्थ एनिवर्सरी थी। और इसी दिन इकतीस अक्टूबर को ही अभी kevadia tourism circuit भी आ गया हमारे पास। दो हज़ार तेरह में, अक्टूबर दो हज़ार तेरह में इसका कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट हुआ था। तो ये तो statue of unity के बारे में आपने जान लिया। अब हम इस tourism सर्किट के बारे में जानते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी जी ने सत्रह tourism प्रोजेक्ट इनॉग्रेट कर दिए, जिसको kevadia tourism circuit बोला जाता है, बोला जा रहा है, जहां पे statue of unity लोकेटेड है। अभी मोदी जी गुजरात गए थे, पहली बार गुजरात गए थे जब से पैंडेमिक आया है। मोदी जी ने अपने करियर की शुरुआत, खैर गुजरात के ही रहने वाले हैं, उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, तो वहीं से ही उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी। सतपुड़ा रेंजेस आपको मिलेगी और विंध्याचल माउंटेन रेंजेस भी मिलेगी। बताया ना, आ, ये आसपास जो है वो पूरा पहाड़ी एरिया है और बीच में नर्मदा नदी बह रही है, बहुत ही खूबसूरत। टोटल कॉस्ट इसकी, ये याद रखिएगा, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात की अगर टोटल कॉस्ट तो वो तीन हजार करोड़ के आसपास है। And it is the tallest statue of the world, statue of unity से भी बड़ा, इतना बड़ा है। हमारे वल्लभ भाई पटेल का कद इतना बड़ा है। इससे पहले हम आगे बढ़े और kevadia tourism circuit को समझें, मेरा टेलीग्राम चैनल है, दस हजार छह सौ सब्सक्राइबर है, ये ओरिजिनल है, यही वाला ज्वाइन करिएगा। तो केवड़िया सर, tourism सर्किट में आपको मिलेगा क्या? अगर आप घूमने जाएंगे, बिल्कुल जाइए भाई, घूम के आइए, तो आपको मिलेगा क्या वहां पे? देखो, statue of unity से पहले केवड़िया सर्किट एक पिकनिक स्पॉट था, क्या आपको पता है? यहां पे लोग पिकनिक मनाने आते थे। अब ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था क्योंकि यहां सरदार सरोवर, सरोवर डैम है ना, ये नर्मदा डिस्ट्रिक्ट इसको इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहां से नर्मदा नदी बहती है। सरदार सरोवर डैम बहुत ही इंपॉर्टेंट, नर्मदा बचाओ आंदोलन इसी से ही तो रिलेटेड है ना, मैंने कितनी बार कवर भी किया है। तो इस सर्किट में टोटल पैंतीस, थर्टी फाइव tourist स्पॉट है, जिसमें आपको मिलेगा वैली ऑफ फ्लावर्स, विश्व one, jungle safari, cactus garden, butterfly garden, Ekta nursery, tent city, etcetera etcetera. ये सब on the periphery of statue, ये स्टैचू है और बिल्कुल इसके बगल में ही ये सब लोकेटेड है, तो पूरा आप घूम सकते हैं आराम से, इसको कोई दिक्कत नहीं है। और नर्मदा डैम तो है ही जो कि ओपन है। तो statue of unity से पहले भी देखिए, ये जो डैम्स होते हैं ना, ये वैसे भी पिकनिक स्पॉट होते हैं, बैराजेस, डैम्स, ये सब पिकनिक स्पॉट होते हैं, तो लोग वैसे भी इंजॉय करने जाते हैं। क्या क्या अट्रैक्शन है, major attractions की बात करते हैं। सबसे बड़ा अट्रैक्शन तो दोस्तों सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क और jungle safari है। ये जो पार्क है, इसका पूरा एरिया जो है वो 375 एकड़ का, 375 एकड़ में फैला हुआ है। एक एकड़ आप समझते ना कितना, आधी फुटबॉल फील्ड, समझ गए। अब ये 375 एकड़ में फैला हुआ है, सेवन लेवल्स है, जिसकी जो 29 मीटर से 180 मीटर तक इसका एल्टीट्यूड है, सात लेवल, इतना ऊंचा है ये। तो सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क और jungle safari आपको देखने को मिलेगी। देखिए, statue of unity को अक्टूबर 2018 में इनॉग्रेट तो किया ही था, लेकिन उसके बाद हम इसको मॉडिफाई कर रहे हैं।
Kevadia को वर्ल्ड मैप पे लेके आना है, जहां पे statue of unity है ना, पूरी दुनिया समझे, एक वर्ल्ड क्लास tourism सेंटर के रूप में इसको हमको डेवलप करना है ताकि रेवेन्यू जनरेट हो। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स यहां पे चल रहे हैं। सरकार का यह मानना है 9000 करोड़ 2022 तक 9000 करोड़ का इकोनॉमिक इंपैक्ट होगा इस केवड़िया सर्किट से। और सबसे बड़ी बात है सोशल अपलिफ्टमेंट होगा, लोगों को नौकरी दी जाएगी ना, tourist आएंगे। एक पहाड़ के इर्द गिर्द कितनी सारी दुकानें होती हैं, वो सिर्फ एक पहाड़ है लेकिन वहां लोग घूमने जाते हैं और कितने लोगों को रोजगार मिलता है, ये बहुत बड़ी बात है। अब वैसे तो इसका इनॉग्रेशन 26 मार्च को होना था, लेकिन लॉकडाउन हो गया, तो अब इसका इनॉग्रेशन हुआ है 31 अक्टूबर को। 31 अक्टूबर को सरदार पटेल की बर्थ एनिवर्सरी, 31 अक्टूबर 1875 में ही तो पैदा हुए थे सरदार पटेल, और उनकी एक सौ पैंतालीस, one forty fifth birth anniversary थी, और तब kevadia tourism सेंटर, अ, सर्किट को इनॉग्रेट किया गया। तो अब हम जू पे आ जाते हैं। तो ये जू जो है वो 375 एकड़ में फैला हुआ है, 129 मीटर से 180 मीटर का एल्टीट्यूड है, 7 लेवल्स हैं, 100 से ज्यादा स्पीशीज है, प्रजातियां हैं एनिमल्स और बर्ड्स की। अब यहां पे आपको क्या-क्या मिलेगा? यहां पे आपको वॉलाबी मिलेगा जो कि एक कंगारू की ही प्रजाति है, कंगारू की ही फैमिली से आता है। फिर इलामा मिलेगा, एल्पेका मिलेगा, मुझे भी ये सब नहीं पता है क्या है। और फिर जिराफ, चलिए ये तो बताइए, जिराफ, जेब्रा, विल्डर बीस्ट, ये तो आप वाइल्ड बीस्ट आपने देखा ही होगा। फिर जेम्स बॉक, फिर उसके बाद इंपाला भी आपने देखा होगा, ऑल नेटिव टू अफ्रीका। ये सब आपको इस जू में मिलेंगे। जू तो होता ही है, याद रखिएगा, कोई भी tourism सर्किट बना रहे हैं उसमें जू के बिना तो वो tourism सर्किट अधूरा है। और हां, jungle safari भी होगी, अरे ये तो मैं भूल ही गया, jungle safari भी आप कर सकते हैं। ये तो जूलॉजिकल पार्क की बात होगी ना, jungle safari है, आसपास जंगल है, सतपुड़ा की पहाड़ियां, जंगल। तो इस जंगल में, यहां जू में तो खाली 100 प्रजातियां, सफारी करोगे तो 1100 प्रजातियां बर्ड्स की आप देख पाओगे और एनिमल्स की देख पाओगे। और this will be the only safari of its kind in the country जहां पे इतने सारे एग्जॉटिक एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे। भैया 1100 प्रजातियों की बात हो रही है, तो बाद जब आप जंगल में जाओगे तो सब दिखेंगे आपको, दिखेंगे ही दिखेंगे, क्यों नहीं दिखेंगे। 50 मीटर वाइड है, 15 मीटर हाई है ये सफारी, तो ज्यादा वाइड और बड़ी भी नहीं है। इसका मतलब एनिमल दिखने के चांसेस यही होता है ना, जैसे आप बड़े पार्क में जिम कॉर्बेट पे चले जाओ तो वहां पे बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपको टाइगर दिख जाए, लेकिन यहां पे आपको ढेर सारे एनिमल्स दिखेंगे। अब लोगों को यह भी जानना होगा कि क्या यहां पे शेर देखने को मिलेगा? अनफॉर्चुनेटली नहीं, शेर फिलहाल तो नहीं है, हो सकता है बाद में यहां पे लेके आए ये। लेकिन बाकी आपको बहुत कुछ, मकाओ हो गया, कैकेटू हो गया, पर्शियन कैट हो गया, रैबिट हो गया, गिनी पिग हो गया, टर्की हो गया, गूज हो गया, फिर शीप हो गया, गोट, ये सब आपको देखने को मिलेगी। तो 1100 से ज्यादा प्रजातियां आपको यहां पे देखने को मिलेगी जूलॉजिकल गार्डन में।
उसके बाद आपका चिल्ड्रंस न्यूट्रिशन पार्क है। ध्यान दीजिएगा यहां पे 35 ऐसे स्पॉट्स है जो टूरिस्ट अट्रैक्शन है, कुछ मैं डिस्कस कर रहा हूं। चिल्ड्रंस न्यूट्रिशन पार्क में क्या आता है, ये फर्स्ट दुनिया का पहला टेक्नोलॉजी ड्रिवन न्यूट्रिशन पार्क है। यहां पे टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, बच्चों के लिए है तो ट्रेन राइड तो आपको देखने को मिलेगी, न्यूट्री ट्रेन राइड। 600 मीटर का ट्रैक है, मतलब आधा किलोमीटर से थोड़ा ज्यादा, 35,000 स्क्वायर मीटर में यह फैला हुआ है। और उसके बाद थीम बेस्ड स्टेशन भी है यहां पे, बहुत गजब तरीके का बनाया, मुझे तो अभी घूमने का मन कर गया। फाल शका गृहम हो गया, पायो नगरी हो गया, अन्नपूर्णा हो गया, पोषणपुरम और स्वस्थ भारतम। ध्यान दीजिएगा 600 आधा किलोमीटर बड़ा हो गया ये। तो इन सारे छोटे छोटे थीम बेस्ड है, हर एक स्टेशन की एक थीम होगी। अब न्यूट्रिशन से रिलेटेड है तो डेफिनेटली इस पार्क में आपको जो थीम है वो न्यूट्रिशियस, न्यूट्रिशियस से ही रिलेटेड सब्जियां हो गई, फल हो गए, ऐसे ही आपको थीम मिलेंगी। हर एक स्टेशन में आपको एक मैस्कॉट मिलेगा, जैसे कुमार किसान जो एक पपेट फार्मर है। कुमार किसान आप नाम से ही समझ गए होंगे, एक फार्मर है, पपेट कठपुतली फार्मर, जो स्टोरी बताता है कि किस तरीके से ये फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स उगा रहा है। तो आप समझिए कि अगर आप बच्चों को यहां पे ले जा रहे हैं तो बच्चों का माइंड तो ऐसे ही चलता है, और इसी तरीके से इस पार्क को बनाया गया है। बच्चे बहुत खुश होंगे और सीखेंगे भी बहुत कुछ नया, तो इससे बढ़िया तो हो ही नहीं सकता। किसानी के बारे में सीखेंगे, किसानों के बारे में सीखेंगे, और यही बच्चे तो आगे जाके आईएएस आईपीएस बनेंगे। शुरू से ही ऐसे इंफॉर्मेशन डालेंगे, इंटरैक्टिव इंफॉर्मेशन, तो बहुत बढ़िया होगा। अब जो अगला स्टेशन पायो नगरी है, वहां पे जनार्दन आपको मिलेगा। जनार्दन क्या है? एनिमेटेड काउ ग्रेजर, जो ये बच्चों को बताता है और बड़ों को भी बताता है। भाई बड़े भी बहुत, बचपना सब में होता है यार, हर कोई इंजॉय करता है, मुझ में भी आप में भी सब में है। तो ये काउ ग्रेजर ये बताता है कि दूध पीना क्यों इंपॉर्टेंट है। अपने दोस्तों के साथ जा रहे हो तो, तो बहुत ही आप एंजॉय करोगे। उसके बाद इंटरैक्टिव गेम्स भी हैं। इंटरैक्टिव गेम्स यहां पे देखिए, इंटरैक्टिव गेम्स इस तरीके के बनाए गए हैं कि बच्चों को न्यूट्रिशन का इंपॉर्टेंस बताया जाए। जो हेल्दी फूड्स होते हैं, जंक फूड बहुत ज्यादा, बच्चों को बहुत कम उम्र से जंक फूड दिया जाता है, जो कि बहुत गलत है, हम उनको जहर दे रहे हैं। तो बचपन से ही हेल्दी फूड की हैबिट डालनी चाहिए और इस पार्क में यह बखूबी बताया गया है। ऐसे गेम्स हैं जो ये इंकरेज करते हैं कि बच्चों को क्या खाना है और बच्चों को ही ये बताया जाता है। फिर उसके बाद फाइव डी एनिमेशन फिल्म्स भी है जो इंडिया के यूनिटी इन फूड डाइवर्सिटी, भाई भारत यूनिटी इन डाइवर्सिटी तो है ही, लेकिन फूड डाइवर्सिटी भी है। हर राज्यों का खाना, साउथ में साउथ इंडियन, नॉर्थ ईस्ट में नॉर्थ, गुजरात में गुजराती थाली, पंजाब में पंजाबी, तो भैया माने यहां फूड डाइवर्सिटी भी है।
West, east, north, south India के क्या फूड हैबिट्स हैं वो भी इस पार्क में बताया जाएगा। अब अगला इंपॉर्टेंट शीशा घर, मिरर मेज, जिसमें 5D virtual reality technical technology आप देखिए, वीआर थिएटर्स यहां पे यूज, ऑगमेंटेड रियलिटी, ये सब टेक्नोलॉजी यूज की गई है ताकि न्यूट्रिशनल अवेयरनेस फैलाई जा सके। फिर कार्निवल लुक भी है, ये साढ़े आठ किलोमीटर का स्ट्रेच है एकता द्वार से सरदार सरोवर डैम तक, और इसमें कलरफुल मोटिव्स आपको दिखेंगे, लाइट बेहतरीन है यहाँ पे। तो कार्निवल लुक नाम से ही आप देख सकते हैं, कार्निवल में लाइट का ही तो बहुत बढ़िया यूज किया जाता है। तो पूरा स्टैचू ऑफ यूनिटी ग्लो करेगा, शायद मैंने फोटो भी लगाई है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये कार्निवल लुक ये 3.61 एकड़ में फैला हुआ पार्क है, थीम, ये भी थीम पार्क है। रिवर फ्रंट तो होगा ही होगा भाई, रिवर है तो रिवर का फ्रंट तो होगा ही, बहुत अच्छे से उसको सजाया जा रहा है। और वहां पे साइकिलिंग टूर भी होगा जो कि वैली ऑफ फ्लावर से शुरू होगा। तो एक तरीके से family friendly guided bicycle tour होगा जिसमें स्मॉल फ्रेम किड्स बाइसिकल होंगी और रेगुलर बाइसिकल्स भी होंगी। अगर आपको साइकिल चलानी है, साइकिल से पूरी रिवर, पूरे रिवर फ्रंट को एक्सप्लोर करना है तो आपके लिए साइकिल भी तैयार है, बच्चों के लिए भी साइकिल तैयार है, टैंडम साइकिल भी है। टैंडम साइकिल टूर होते हैं ना कि वो दो साइकिल होती है जहां पे कपल्स बैठ सकते हैं, वो भी है। इलेक्ट्रिकल साइकिल्स भी आपको मिलेगी। नहीं चलाने तो चलो पैडल नहीं मारना है, थक जाते हैं तो चलो इलेक्ट्रिकल साइकिल ले लो। तो इससे आप एक्सप्लोर करते चलिए। गार्डन होगा ही, कैक्टस गार्डन है, कैक्टस गार्डन यहाँ का सब one of the main attraction है, जो कि एक ग्रैंड ग्रीन हाउस है। 450 नेशनल और इंटरनेशनल स्पीशीज ऑफ कैक्टी हैं, कैक्टाई हैं यहाँ पे 17 कंट्रीज की। और इसका जो डोम है ये 836 स्क्वायर मीटर में फैला हुआ है और गार्डन का पूरा एरिया 25 एकड़ का है। 6 लाख प्लांट्स हैं यहाँ पे, इंक्लूडिंग 1.9 लाख कैक्टाई, फिर 2.5 लाख ऑर्नामेंटल प्लांट्स, 1.6 सिकुलेंट प्लांट्स। उसके बाद क्रूज भी आपको देखने को मिलेगी। नदी हो, समुद्र हो, क्रूज ना हो तो ऐसा कैसे हो सकता है। एकता क्रूज नाम दिया गया है। पूरे स्टैचू ऑफ यूनिटी को आप देख सकते हैं। 40 मिनट की पूरी यात्रा होगी ये, 6 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, 6 किलोमीटर बहुत हो गया। यूनिटी 1 में 200 पैसेंजर्स आएंगे, जिनमें, जिन, जिसमें डिनर भी दिया जाएगा। और उसके बाद यूनिटी 2 है, ये हाई स्पीड बोट है जिसमें 25 पैसेंजर्स आएंगे। इसका ट्रैवल टाइम इससे यूनिटी 1 से थोड़ा कम रहेगा, 25 मिनट का। उसके बाद सबसे बड़ी चीज सी प्लेन सर्विस, भारत का पहला कमर्शियल सी प्लेन सर्विस जो कि स्टैचू ऑफ यूनिटी को साबरमती रिवर फ्रंट से जोड़ेगा। यानी कि आप अहमदाबाद से सीधा स्टैचू ऑफ यूनिटी चले जाइए।
साढ़े तीन चार घंटा ऐसे लगता है ना, आप बहुत आधे घंटे के अंदर आप पहुंच जाएंगे स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। तो ये पहला सी प्लेन सर्विस है, मैं इस पे सेपरेट लेक्चर ले आऊंगा। साबरमती रिवर फ्रंट से सीधा ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को जोड़ेगा। पंद्रह सौ एक, देखिए कितना सस्ता है, पंद्रह सौ में आप चले जाएंगे आराम से। और ये स्पाइस जेट, ये जो सर्विस है ये स्पाइस शट सॉरी स्पाइस जेट की सब्सिडरी स्पाइस शटल देगा अंडर उड़ान स्कीम, उड़े देश का आम नागरिक। पंद्रह सौ रुपए, बस पंद्रह सौ रुपए दीजिए, साबरमती से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी घुमाइए। सबसे एडवेंचरस चीज रोपवे, नर्मदा नर्मदा डैम के अक्रॉस रोपवे भी डेवलप हो रहा है, जो कि नर्मदा रिवर के दो बैंक्स को जोड़ेगा। एक किनारे से दूसरे किनारे में कैसे जाएंगे आप? बोट से जाएंगे, लेकिन अब आप रोप वे से भी जा सकते हैं नर्मदा डैम को देखते हुए, सरदार सरोवर डैम को देखते हुए। कितना पैसा देना पड़ेगा, पैसा कितना है ये तो बताओ। एंट्री फी कितनी है स्टैचू ऑफ यूनिटी की? डेढ़ सौ रुपए एडल्ट्स के लिए, नब्बे रुपए चिल्ड्रंस के लिए। गैलरी देखना चाहें तो आपका तीन सौ अस्सी रुपए हो जाता है और दो सौ तीस रुपए चिल्ड्रन। सबसे अट्रैक्शन, जो सबसे एक्सपेंसिव अट्रैक्शन है वो रिवर राफ्टिंग है, अभी हजार रुपए पर हेड। फुल टूर पैकेज अगर आपको लेना है तो आपको तीन हजार रुपए लगभग लगेगा। अब देखिए दोस्तों, ये जो tourism सर्किट है अभी इसकी कॉस्ट कितनी है वो भी देखना होगा। अभी तो ये बस लॉन्च हुआ है, अभी जब इसको खोलेंगे तब सब कुछ क्लियर होगा। फिलहाल ये लेक्चर था, तो अगर आप प्लान बना रहे हैं तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जरूर घूम के आइए। वैसे तो गुजरात है ही पूरा घूमने लायक, बहुत ही खूबसूरत। वहां पे सोमनाथ है, दमन, खैर गुजरात में नहीं है लेकिन दमन आप जा सकते हैं, बीच को आप एक्सप्लोर कर सकते हैं, खूबसूरत है गुजरात, अगर आप जाना चाहें तो बिल्कुल जा सकते हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.